सिनेमा जगत में कितने ही कलाकार आए और चले गए, पर अभिनेता Danny Denzongpa की तरह विलन का किरदार निभाने वाला अभिनेता आज तक बॉलीवुड इंडस्ट्री में दोबारा कोई पैदा नहीं हुआ। जी हाँ, डैनी ने अपनी हैवी dialogue delivery और लाजवाब screen presence से दर्शकों को थ्रिल और suspense का वो मजा चखा दिया था जिसे आज तक दर्शक नहीं भुला पाए हैं और इसी के चलते इन्हें इंडस्ट्री में बेहतरीन आर्टिस्ट के रूप में पहचान मिल चुकी है, जो किसी और के बस की बात नहीं। तभी तो लोग इनकी अदायगी के आज भी कायल हैं। लेकिन दोस्तों, आप इनके बारे में तो सब जानते हैं, पर शायद ही आप इनकी फैमिली हिस्ट्री के बारे में जानते होंगे। इनका फैमिली बैकग्राउंड क्या है, इनके अलावा इनकी फैमिली से कितने टैलेंटेड कलाकार इंडस्ट्री को मिले, हम इन सब के बारे में कुछ नहीं जानते। पर आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको इनकी फैमिली का इतिहास बताकर इनकी फैमिली के हर एक शख्स से रूबरू करवाएंगे, जिनके बारे में जानकर आप भी हैरान रह जाएंगे। वहीं अगर आप भी इनकी फैमिली के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक बने रहिए और साथ ही Danny Denzongpa के लिए आप हमारी वीडियो को लाइक करना ना भूलें। हिंदी सिनेमा जगत में अपनी कलाकारी को अमर बनाने वाले अभिनेता Danny Denzongpa इंडिया के भूटिया समुदाय से आते हैं, जो कि सिक्किम की एक प्रमुख जनजाति है। लेकिन डैनी के माता-पिता देवदूत शोरीमल आनंद ने अपने बेटे डैनी को बहुत ही लाड प्यार और जिम्मेदारी से पाला था। माता-पिता के बाद बात कर लेते हैं डैनी के एक लौते भाई के बारे में, जिनका नाम पीडी डेंगजोम्पा है, जो पेशे से बिजनेसमैन है और अपनी बीवी, बच्चों और परिवार के साथ खुशहाल जिंदगी बिता रहे हैं। अब बात करते हैं इस फैमिली के चमकते सितारे डैनी के बारे में। दरअसल इनका असली नाम शेरिंग फिस्तो है, जो 25 फरवरी 1947 को गंगटोक सिक्किम में पैदा हुए। इन्होंने अपनी शुरुआती पढ़ाई नैनीताल से कंप्लीट की थी, जिसके बाद इन्होंने अपनी कॉलेज की डिग्री दार्जिलिंग से कंप्लीट की। अगर बात करें इनके एक्टिंग करियर की, तो Danny Denzongpa एक अच्छे खासे रिच फैमिली से बिलोंग करते थे, जहां पर ये अपने बचपन से ही एक आर्मी ऑफिसर बनना चाहते थे। लेकिन इन्हें एक्टिंग का कीड़ा अचानक तब लगा जब इन्होंने आर्मी के सिलेक्शन के लिए सारे एग्जाम क्लियर कर लिए। तभी इन्हें अचानक से एक्टिंग करने का भूत सवार हुआ, जिसके बाद इन्होंने पुणे जाकर इंडियन थिएटर में एक्टिंग की बारीकियों को सीखना शुरू कर दिया। हम आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जिस एक्टिंग स्कूल में एक्टिंग के गुणों को वो सीख रहे थे, वहां इनकी मुलाकात जया भादुरी से हुई, जो अमिताभ बच्चन की धर्मपत्नी है। इन दोनों ने साथ में ही अपने एक्टिंग स्किल्स को इम्प्रूव किया और जब Danny Denzongpa फिल्मों में जाने का ट्राई कर रहे थे, तभी जया ने इनका नाम शेरिंग फिस्तो से बदलकर डैनी रखने के लिए सजेस्ट किया था, जिससे लोगों को इनके नाम को पुकारने में आसानी हो। हालांकि अपना नाम बदलने के बाद डैनी ने बॉलीवुड की फिल्म जरूरत से बड़े पर्दे पर डेब्यू किया, जो साल 1972 में आई थी, जिसके बाद 1971 की फिल्म मेरे अपने में इन्होंने सकारात्मक भूमिका निभाई। लेकिन इन्होंने पहली नकारात्मक भूमिका फिल्म धुंध में निभाई थी, जो उन्नीस में रिलीज हुई और उनके अभिनय का कमाल सभी ने देखा, जहां आलोचकों और जनता को इनकी नकारात्मक भूमिका इस फिल्म में खूब पसंद आई, जिसके बाद तो इनके पीछे फिल्मों की लंबी कतारें लग गई, जिसमें इन्हें ज्यादातर रोल गुंडे या फिर नेगेटिव किरदार ही निभाने को मिलते और बहुत कम समय में ये बॉलीवुड के जाने माने विलन अभिनेता भी बन गए। हालांकि इनकी बहुत सारी फिल्में तो ऐसी हैं जिसे जनता आज भी रिपीट कर देखना पसंद करती है, जिसमें बुलंदी, क्रांतिवीर, अशोका, खुदा गवाह, चाइना गेट शामिल है। तो वहीं हम आपकी जानकारी के लिए बता दें कि डैनी ने न सिर्फ हिंदी सिनेमा में काम किया, बल्कि इन्होंने तमिल, तेलुगु और नेपाली फिल्मों में भी जबरदस्त एक्टिंग कर रखी है। तभी तो आज दुनिया भर में इनकी खूब फैन फॉलोइंग है। मगर एटीज के दौर में फिल्म घातक में उनके द्वारा निभाया गया किरदार कात्या आज भी लोगों को भुलाए नहीं भूलता। लेकिन इन्हें आखिरी बार बड़े पर्दे पर फिल्म मणिकर्णिका में मुखिया महामंत्री का रोल अदा करते हुए देखा गया था। प्रोफेशनल लाइफ के बाद बात करें इनकी पर्सनल लाइफ के बारे में, तो इनकी पर्सनल लाइफ काफी लाइमलाइट से दूर रही, क्योंकि डैनी को अपनी पर्सनल लाइफ से सुर्खियां बटोरना बिल्कुल पसंद नहीं। तभी तो उन्होंने बड़े ही शांतिपूर्वक अपनी शादी भी की थी, जिसमें उन्होंने बॉलीवुड के ज्यादा सितारों को इनवाइट तक नहीं किया। लेकिन हम आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इनकी धर्मपत्नी का नाम गावा है, जो कि सिक्किम की पूर्व राजकुमारी रह चुकी है। वहीं डैनी ने गावा से साल 1990 में लव मैरिज की थी, जिससे इन्हें दो प्यारे प्यारे बच्चे भी हुए। जहां इनकी बेटी का नाम पेमा है, तो वहीं इनके बेटे का नाम रिंजिंग डेंगजोंगपा है। तो वहीं इनके बेटे का नाम रिंजिंग डेंगजोंगपा है। हालांकि इनकी शादी को आज इकतीस साल हो गए हैं, लेकिन इकतीस साल के बाद भी ये अपनी बीवी को उतना ही प्यार करते हैं जितना कि वो इकतीस साल पहले किया करते थे। मगर डैनी की बीवी को लाइमलाइट से दूर रहना पसंद है, जिसके चलते वो कभी भी बॉलीवुड के फंक्शंस में उनके साथ नहीं दिखाई देती। अंत में बात करते हैं इनकी बेटी के बारे में। इनकी बेटी अभी अट्ठाईस साल की है, जो कि पेशे से एक एंटरप्रेन्योर और बिजनेस वुमन है, जो अक्सर अपने फैमिली बिजनेस और टूर और ट्रेवल्स में बिजी रहती है, इसलिए उन्हें ज्यादा लाइमलाइट में घूमते फिरते हुए नहीं देखा गया और ये सिर्फ अपने काम से काम रखती हैं। वहीं इनके बेटे रिंजिंग इकतीस साल के हैं। उन्हें भी एक्टिंग में दिलचस्पी है, इसलिए उन्होंने अपने पिता से ही एक्टिंग की बारीकियों को सीखा, जिसके बाद ये बॉलीवुड के हैंडसम हंक जॉन अब्राहम को उनके मस्त बॉडी के लिए फॉलो करते हैं। वो बिल्कुल जॉन अब्राहम की तरह मस्कुलर और एक्टिव हीरो बनना चाहते हैं और इसीलिए इन्होंने बॉलीवुड फिल्मों में बतौर एक्शन हीरो डेब्यू करने का फैसला किया, जिसके चलते इन्हें स्क्वाड फिल्म में एक आर्मी मैन का किरदार निभाते हुए देखा जाएगा। हालांकि ये अभी अपनी पर्सनल लाइफ में सिंगल है, लेकिन ये एक ब्राजीलियन मॉडल को डेट कर रहे हैं, जिनसे फ्यूचर में शादी करने वाले हैं। तो दोस्तों, आपको Danny Denzongpa की फैमिली हिस्ट्री जानकर कैसा लगा? आप हमें अपनी राय कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही बॉलीवुड से जुड़ी ऐसी ही मसालेदार खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।